साथियों नमस्कार। गद्य शिक्षण श्रृंखला में आपका स्वागत है। इस श्रृंखला के अंतर्गत आज हम चर्चा करेंगे रामविलास शर्मा और उनका आलोचनात्मक निबंध यथास्मै रोचते विश्वम पर। रामविलास शर्मा का यह निबंध NCERT की कक्षा बारह की हिंदी की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो में शामिल है। निबंध से जुड़े महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डालेंगे विषय विशेषज्ञ डॉक्टर अंगद तिवारी। डॉक्टर अंगद तिवारी दिल्ली विश्वविद्यालय के श्री अरविंद महाविद्यालय में अध्यापनरत हैं। भाषा साहित्य शिक्षण के लिए वो जाने जाते हैं। उनसे चर्चा कर रहे हैं डॉक्टर बीरपाल सिंह। डॉक्टर बीरपाल सिंह महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा में अध्यापनरत हैं। भाषा साहित्य शिक्षण में उनका विशिष्ट नाम है। आइए देखते हैं उनकी बातचीत।
साथियों नमस्कार। आज हम चर्चा कर रहे हैं डॉक्टर रामविलास शर्मा के निबंध यथास्मै रोचते विश्वम पर। हमारे साथ चर्चा के लिए मौजूद हैं प्रोफेसर तिवारी जी। तिवारी जी, मैं चाहता हूँ कि आप विद्यार्थियों के लिए यथास्मै रोचते विश्वम पर चर्चा करने से पूर्व डॉक्टर रामविलास शर्मा के जीवन के बारे में संक्षिप्त रूप से बता दें।
डॉक्टर साहब, आप जानते हैं कि हिंदी साहित्य में डॉक्टर रामविलास शर्मा की पहचान एक प्रगतिशील लेखक, आलोचक, चिंतक और विचारक के रूप में है। डॉक्टर रामविलास शर्मा का जन्म उत्तर प्रदेश के उन्नाव ज़िले में ऊंच गाँव सानी नामक गाँव में हुआ था। उसके बाद वो लखनऊ विश्वविद्यालय से अंग्रेजी साहित्य में एमए किए और वहीं से अंग्रेजी साहित्य में ही पीएचडी की डिग्री प्राप्त की।
जी।
कुछ दिनों तक लखनऊ विश्वविद्यालय के अंग्रेजी विभाग में वे अध्यापन भी करते रहे, लेकिन बाद में उनकी नियुक्ति आगरा के बलवंत राजपूत कॉलेज में हो गई और वहाँ पर 1943 से लेकर 1971 तक उन्होंने अंग्रेजी साहित्य का अध्ययन और अध्यापन किया।
जी।
उसके बाद डॉक्टर शर्मा आगरा में ही स्थित के एम मुंशी विद्यापीठ के निदेशक नियुक्त हुए और इस पद पर रहते हुए उन्होंने उस विद्यापीठ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण काम किए। आगरा से मुक्त होकर डॉक्टर रामविलास शर्मा दिल्ली आ गए और दिल्ली में आने के बाद उन्होंने अपना संपूर्ण जीवन लेखन को समर्पित कर दिया। डॉक्टर रामविलास शर्मा हिंदी में एक कवि और आलोचक के रूप में प्रवेश करते हैं।
आप जानते हैं कि अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक के प्रमुख कवियों में रामविलास शर्मा का नाम भी शामिल है। लेकिन बाद में डॉक्टर रामविलास शर्मा ने कविता लेखन का काम छोड़ दिया और आलोचना के क्षेत्र में अपने आप को केंद्रित किया और हिंदी की प्रगतिशील आलोचना को सुव्यवस्थित करने में, उसे एक नई दिशा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। डॉक्टर रामविलास शर्मा का लेखन प्रचुर है, सबकी गिनती यहाँ तो नहीं की जा सकती है, लेकिन कुछ चीज़ों की चर्चा यहाँ की जा सकती है। डॉक्टर रामविलास शर्मा ने ऋग्वेद से लेकर वाल्मीकि, कालिदास, भवभूति और तुलसी सब पर आलोचनात्मक लेखन किया है।
विपुल साहित्य रचा।
हाँ और इतना ही नहीं, आधुनिक साहित्य में भी उन्होंने बहुत कुछ लिखा है। आप जानते हैं कि भारतेंदु युग पर उनका काम है, महावीर प्रसाद द्विवेदी पर उनका काम है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल पर उनका काम है, इसके अलावा प्रेमचंद पर उनका काम है, निराला पर उनका काम है और नई कविता पर भी उन्होंने लिखा है।
जी।
तो आप देखिए ऋग्वेद से लेकर और नई कविता तक कितना विस्तृत फलक है रामविलास शर्मा के लेखन का।
जी जी। उन्होंने संपादन कार्य भी किया है डॉक्टर साहब, अनुवादक भी वो रहे हैं।
जी डॉक्टर रामविलास शर्मा संपादक भी रहे हैं और उन्होंने अंग्रेजी साहित्य से हिंदी में बहुत सारी चीज़ों का अनुवाद भी किया है। और आप देखेंगे कि डॉक्टर रामविलास शर्मा केवल संपादक या आलोचक नहीं थे, डॉक्टर रामविलास शर्मा एक बहुत उच्च कोटि के भाषाविद भी थे।
जी। जी।
आपने उनकी किताब का नाम सुना होगा, भाषा और समाज।
समाज, अद्भुत किताब,
और उनकी दूसरी महत्वपूर्ण हाँ दूसरी महत्वपूर्ण पुस्तक है भारत के प्राचीन भाषा परिवार और हिंदी।
परिवार, हिंदी।
ये पुस्तक तीन खंडों में लिखी गई है और काफ़ी चर्चित पुस्तक है।
जी। चर्चित।
हिंदी समाज में इसे काफ़ी आदर के सम्मान, आदर और सम्मान के साथ पढ़ा जाता है। तो भाषाविद के साथ साथ वे एक इतिहासकार भी हैं।
जी।
भारत में अंग्रेजी राज और मार्क्सवाद नाम की पुस्तक दो खंडों में उन्होंने लिखी है और ये पुस्तक भी काफ़ी चर्चित और प्रसिद्ध रही है। इसके साथ साथ उनके, उनका, उनके निबंधों का संग्रह भी प्रकाशित हुआ है।
जी। निबंधों की दुनिया नाम से।
आ, नहीं, विराम चिन्ह नाम से, विराम चिन्ह नाम, विराम चिन्ह नाम से उनके निबंधों का संग्रह प्रकाशित हुआ है।
विराम
इसके अलावा तीन खंडों में उन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी है।
अपनी धरती अपने लोग नाम से।
लोग।
तो इस प्रकार आप देखेंगे और जो उनकी और महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं उसमें परंपरा का मूल्यांकन, आस्था और सौंदर्य, भारतेंदु और उनका युग, प्रेमचंद उनका युग, हाँ, निराला की साहित्य साधना तीन खंडों में उन्होंने लिखी है, जिस पर उन्होंने साहित्य अकादमी का पुरस्कार भी मिला।
प्रेमचंद और उनका योग, प्रेमचंद पे बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक साधना। जी जी।
तो इस प्रकार उनका लेखन अत्यंत विपुल है और हिंदी साहित्य को उन्होंने अपने लेखन से समृद्ध किया है।
डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा आपने जीवन परिचय दिया उनका। मैं ये जानना चाहता हूँ कि यथास्मय रोचते विश्वम शीर्षक से क्या मतलब था रामविलास जी का, इसके बारे में कुछ प्रकाश डालिए।
डॉक्टर रामविलास शर्मा एक विचारधारा से लैस रचनाकार हैं, चिंतक हैं और विचारक हैं।
जी।
अन्य लोगों की तरह वो ये नहीं मानते हैं कि जो जो कुछ समाज में हो रहा है साहित्य में उसी की अभिव्यक्ति होनी चाहिए।
जी।
विचारधारा से लैस कोई भी जो रचनाकार होता है वो अपनी रचनाओं में दिशाओं का निर्देश करता है।
जी।
जैसे मान लीजिए उदाहरण के तौर पर अगर आप किसी कैंडल को जलाते हैं तो उससे भी प्रकाश होता है, परंतु उस कोई पूछे आपसे कि उस प्रकाश की दिशा क्या है तो आप ये तय नहीं कर पाएंगे कि प्रकाश की दिशा क्या है।
जी।
लेकिन अगर कोई टॉर्च जलाता है तो उससे भी प्रकाश होता है, लेकिन उसकी दिशा निश्चित होती है, तय होती है, वो बताती है कि हमें किस दिशा में जाना है।
जी। जी।
उसी तरह जो विचारधारा से लैस रचनाकार होता है उसकी रचना में दिशा निर्धारित होती है।
जी।
डॉक्टर रामविलास शर्मा कहते हैं कि यथास्मयी रोचते विश्वम, अर्थात इसको ये संस्कृत का पदबंध है, इसको हिंदी में ये कह सकते हैं कि जैसी दुनिया हमें पसंद है, रुचिकर है, अच्छा लगती है जैसी दुनिया, तो कवि को, रचनाकार को, कलाकार को, तो जो कलाकार होता है वो अपने समय और समाज से कभी भी संतुष्ट नहीं होता है।
जी। रुचिकर लगे। जी जी। कवि को, कार को। जी। जी।
हमेशा उस समय और समाज में कुछ ऐसा पाया जाता है जिसे वो पसंद नहीं करता, इसलिए वो नए समाज का निर्माण करना चाहता है और वह समाज उसके अपने मन का समाज होता है।
असंतुष्ट रहता है रचनाकार से।
तो डॉक्टर रामविलास शर्मा यही कहते हैं कि जो वैचारिक रचनाकार है वो अपनी पसंद की दुनिया का निर्माण अपनी रचना में करता है, उसको प्रस्तावित करता है, उसके स्वरूप का की रूपरेखा रखता है, भले ही वह किसी और को पसंद हो या ना हो,
ये जी जी जी। यानी कि एक लेखक रचनाकार एक नई दुनिया का विकल्प भी देता है, पेश करता है।
पेश करता है, बिल्कुल बिल्कुल विकल्प भी देता है।
बड़ा रचनाकार एक विकल्प भी देता है दुनिया जो समस्या है। डॉक्टर साहब, निबंध को जीवन की कसौटी कहा जाता है, आचार्य शुक्ल ने कहा है।
हम्म।
तो निबंध विधा के बारे में आप थोड़ा संक्षिप्त छात्रों के लिए बता दें।
डॉक्टर साहब, निबंध की कोई सर्वमान्य परिभाषा नहीं दी जा सकती और निबंध के तत्वों को भी सुनिश्चित नहीं किया जा सकता।
जी जी। जी।
सिर्फ यही कहा जा सकता है कि निबंध रचनाकार के व्यक्तित्व को प्रकाशित करने वाली एक ललित रचना है।
जी।
इसकी कोई निश्चित परिभाषा नहीं है। निबंध को अंग्रेजी में कंपोजिशन या ऐसे भी कहा जाता है। अब इस निबंध का जन्म कैसे होता है? डॉक्टर साहब, आप जानते हैं कि मनुष्य का केंद्रीय भाव जो है वो स्वाधीनता का भाव है, लेकिन हमेशा मनुष्य समसामयिक परिस्थितियों के दबाव में जीता है।
जी। जी।
तो एक तरफ स्वाधीनता का भाव, स्वाधीनता की चेतना, और दूसरी तरफ समसामयिक परिस्थितियों का दबाव, इन दोनों के होने पर व्यक्ति में इतिहास बोध पैदा होता है।
दबाव। जी।
और जब इतिहास बोध पैदा होता है किसी व्यक्ति में, तो उसे अपने परंपरा की रूढ़ियाँ दिखाई पड़ने लगती हैं, और जब रूढ़ियाँ दिखाई पड़ने लगती हैं तो वह उससे मुक्त होना भी चाहता है। इस प्रकार इस प्रक्रिया में उसके व्यक्तित्व का गठन अथवा पुनर्गठन होता है।
डॉक्टर साहब, इस निबंध में
इस, ए, इसी इसी व्यक्तित्व से निबंध का संबंध है, क्योंकि निबंध का उद्देश्य है व्यक्तित्व का प्रकाशन।
जी जी।
और एक दूसरा उसका गुण है, दूसरा गुण क्या है कि जो निबंधकार है वो किसी विषय पर, किसी वस्तु पर निबंध लिखता है, जिसमें निर्बंध होकर, स्वतंत्र होकर वो अपने विचारों को रखता है और आत्मीय ढंग से पाठकों को भी उसमें प्रतिभागी बनाने के लिए आमंत्रित करता है।
जी। निर्बंध होकर।
तो इसलिए निबंध के दो मुख्य गुण हैं, एक तो व्यक्तित्व का प्रकाशन और दूसरा सहभागिता अथवा प्रतिभागिता।
जी।
अब इसमें एक चीज़ और मुझे बताना है आपको कि चूंकि निबंध का प्रमुख गुण व्यक्तित्व का प्रकाशन है और निबंधकार तो अनेक हैं, इसलिए सबके व्यक्तित्व भी अलग-अलग हैं, और जबकि जब सबके व्यक्तित्व अलग-अलग हैं तो जाहिर है कि उनके निबंध की शैली और भाषा भी अलग-अलग होगी।
जी।
तो इसलिए निबंधों की कई श्रेणियां बताई गई हैं।
जी।
मैं तीन श्रेणियों का उल्लेख करना चाहूँगा। एक तो है समास और व्यास शैली, दूसरा है तरंग शैली और तीसरा है धारा शैली।
जी।
जिन निबंधकारों के विचार और भाव अत्यधिक संगठित होते हैं, जिनका अध्ययन व्यापक होता है, जिनका अनुभव गहरा होता है और जिनकी जिनका पर्यवेक्षण भी व्यापक होता है, वे समास और व्यास शैली का उपयोग करते हैं।
जी।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों को समास और व्यास शैली के अंतर्गत ही रखा जा सकता है,
रखा जाता है, इसीलिए उसको बंधा हुआ कहते हैं, निबंध बंधा हुआ।
बदा हुआ कहते हैं। और दूसरी शैली है तरंग शैली।
जी। जी।
तरंग शैली में रचनाकार का मूड प्रधान होता है। मूड का अर्थ हुआ मन स्थिति।
मन स्थिति।
इस मन स्थिति के तहत वह तरंग में आकर कुछ लिखता है और उसका हृदय कभी इस वस्तु को पकड़कर चलता है, कभी उस वस्तु को पकड़कर चलता है, कभी उसके हृदय का वेग तीव्र हो जाता है, कभी शिथिल हो जाता है और कभी स्तब्ध हो जाता है।
जी जी। डॉक्टर साहब, इस निबंध में जी जी।
इसको पूरा कर लेते हैं तब। तो तरंग में आकर जो लोग लिखते हैं, उन, उन तरंग में आने की वजह से उनकी भाषा में भी उतार चढ़ाव देखने को मिलता है।
जी।
और तीसरा है धारा शैली। धारा शैली में निबंधकार के भाव की गति और स्तर आद्योपांत एक जैसा विन्यस्त होता है, इसलिए उसको धारा शैली कहते हैं। डॉक्टर पूर्ण सिंह का जो निबंध है उसको हम इस कैटेगरी में, इस श्रेणी में रख सकते हैं।
जी। आचरण की सभ्यता।
हाँ, आचरण की सभ्यता, मजदूरी और प्रेम और उनके जो चार पांच निबंध हैं उनको हम इस श्रेणी में रख सकते हैं।
जी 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 जी। मजदूरी और जी जी जी। डॉक्टर साहब, इस निबंध में कवि ने आ, लेखक की तुलना प्रजापति से क्यों की है? क्या कहना चाहता है लेखक इस निबंध में?
देखिए, हिंदू धर्म में तीन देवता प्रमुख माने गए हैं, ब्रह्मा, विष्णु और महेश।
जी।
ब्रह्मा इस सृष्टि के सर्जक रचनाकार हैं, विष्णु इसके पालन करता हैं और महेश संहार करते हैं।
जी। जी।
तो चूंकि इस सृष्टि के सर्जक रचनाकार ब्रह्मा हैं, इसलिए उन्हें प्रजापति का दर्जा दिया गया है।
जी।
उन्हें प्रजापति पति के नाम से भी जाना जाता है। डॉक्टर रामविलास शर्मा का मानना है कि जो सृजनशीलता
जी।
ब्रह्मा में पाई जाती है, वही सृजनशीलता कवि और रचनाकार में भी पाई जाती है।
जी।
जिस तरह से ब्रह्मा अपना समाज बनाता है, कवि और रचनाकार भी अपनी रचना में एक नए समाज का निर्माण करता है, क्योंकि जिस समय और समाज में वह रहता है उस समय और समाज की सभी चीज़ों को पसंद नहीं करता है, इसलिए वो असंतुष्ट होता है और उस असंतोष असंतोष की भावना से प्रेरित होकर वो नए समाज की सृष्टि करता है।
जी। जी।
यहाँ पर उसकी भूमिका प्रजापति के समतुल्य हो जाती है, इस, इसीलिए तुलना किया।
इसीलिए जी, इसीलिए रामविलास शर्मा जी साहित्य समाज का दर्पण है, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की जो परिभाषा थी उससे अलग भाव रखते हैं और असहमति प्रकट करते हैं इस निबंध में।
हाँ, देखिए, साहित्य समाज का दर्पण है, एक पुराना सिद्धांत है, इस पर बहुत ही बहसें हुई हैं।
जी।
तो साहित्य का, साहित्य समाज का दर्पण है, ये धारणा एक हद तक ही सही है, पूरी तरह सही नहीं है।
जी।
साहित्य में निश्चित रूप से समाज की अभिव्यक्ति होती है, लेकिन दर्पणवादी सिद्धांत के हिसाब से अगर आप विचार करें तो साहित्य में जो समाज दिखाई पड़ेगा वो सतही समाज होगा, माने ऊपरी चीज़ आपको दिखाई पड़ेगा।
जी जी। ऊपर ही चीज आएगी।
उसकी गहराई में दिखाई नहीं पड़ेगा।
जी जी बिल्कुल।
तो समाज का दर्पण तो है साहित्य, लेकिन लेखक इससे असहमत है।
जी। जी।
असहमत होने का कारण ये है कि दर्पण में तो आप ऊपरी चीज़ों को देखते हैं, लेकिन जो रचनाकार होता है वो सिर्फ़ ऊपरी चीज़ों को नहीं देखता है।
जी। नहीं देखता है।
वह यथार्थ की परतों के अंदर प्रवेश करता है और नीचे के तह में क्या कुछ चल रहा है उसको भी देखता है।
डॉक्टर साहब इसी से जुड़ा हुआ मेरा प्रश्न है, प्रतिप्रश्न आप कह सकते हैं कि यदि वही नहीं देखता है तो फिर एक ही पात्र में सारे अच्छे गुण इस निबंध में समाहित कर दिए गए हैं, ऐसा क्यों?
हम्म। हम्म।
ऐसा लेखक ने क्यों, निबंधकार ने ऐसा क्यों किया?
हाँ, मैं इसका उत्तर दूँगा, लेकिन मेरा इसमें थोड़ा सा एक दो बात और कहनी है।
जी। जी।
देखिए, अगर दर्पणवादी सिद्धांत को आप स्वीकार कर लेते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आप किसी रचनाकार की रचनाशीलता को अस्वीकार कर रहे हैं, उसकी सृजनात्मक क्षमता का निषेध कर रहे हैं।
जी जी। जी। जी।
आप जानते हैं कि प्लेटो ने ये काम किया था, उसने कलाकार को बहुत ही नकली बता दिया था।
जी। हाँ।
उसने कहा था ये जो कला है, हाँ, कला नकल की नकल है, इसलिए त्याज्य है और हेय है।
अनुकरण का अनुकरण करता है, इसलिए त्याज है, हे है। जी। हे है। जी जी।
और उसके इस सिद्धांत की वजह से समाज में कलाकार का बड़ा अवमूल्यन हो गया था।
जी जी।
लेकिन उसी के शिष्य अरस्तु ने इस सिद्धांत का खंडन किया।
खंडन किया।
उसने रचनाकार की रचना रचनाशीलता को पहचाना और समाज में उसे पुनर्प्रतिष्ठित किया।
इसीलिए तो वो कहते हैं इस निबंध में कि साहित्य सिर्फ थके हारे मनुष्य का ही प्रतिबिंब नहीं है, अपितु उसे उत्साहित करता है, प्रेरित प्रेरित करता है।
हाँ, उत्साहित और प्रेरित करना बिल्कुल बिल्कुल सही बात।
हाँ, केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए, वो भाव होनी चाहिए, होनी चाहिए।
हाँ, बिल्कुल, उपदेश और प्रेरणा दोनों।
साहित्य का अस्तित्व मानव संबंधों से क्या है डॉक्टर साहब?
देखिए, साहित्य में समाज की अभिव्यक्ति होती है और समाज का निर्माण मानव संबंधों से होता है।
जी जी। जी जी।
मनुष्यों के बीच अगर संबंध नहीं है तो उसे आप समाज नहीं कह सकते, वह एक भीड़ है।
जी। भीड़ है,
यानी समाज का निर्माण मनुष्यों की अंतरक्रिया से होता है।
संवेदनशील मनुष्यों की क्रिया।
जब अंतरक्रिया होगी तभी समाज का निर्माण होगा। तो अंतरक्रिया होगी तब जब संबंध होंगे। तो जो समाज है वो संबंधों से परे नहीं होता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि ये संबंध बहुत रूढ़ हो जाते हैं और समाज के समाज भी रूढ़ हो जाता है, एक पिंजरे की तरह समाज बंद समाज हो जाता है।
जी जी।
उस समय
जी।
उस बंद पिंजरे में जो पंछी होता है उसकी तरह मनुष्य भी तड़पड़ाने लगता है, उससे मुक्त होने की कोशिश करता है, चाहता है।
जी जी। जी। जी जी।
उसी समय कवि जो है उसकी मुक्ति का गीत गाता है, उसे प्रेरित करता है।
यानी यानी जीवन के विकास में साहित्य की अप्रतिम भूमिका है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ बहुत बड़ी भूमिका है। डॉक्टर साहब पंद्रहवीं सोलहवीं सदी में हम्म। साहित्य के बारे में इस निबंध में जो लिखा गया है संक्षेप रूप में एक दो बात क्या योगदान है?
पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी का जो हाँ पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी का जो समय है भारतीय समाज में सामंतवाद का समय है। और सामंतवाद की दो नियामक शक्तियां हैं, वर्ण और धर्म।
जी। जी।
इस वर्ण और धर्म की की के वजह से समाज एक बंद समाज हो गया था, जिसमें मानवता करा रही थी, छटपटा रही थी।
जी। जी।
इसी वक्त भक्ति आंदोलन का शुरुआत हुआ और भक्ति आंदोलन के कवियों सूर, कबीर, तुलसी इत्यादि ने मुक्ति के गीत गाए, उसके बंधन को तोड़ा और मानवता को राहत मिली।
बहुत अच्छा बहुत अच्छा डॉक्टर साहब आपने बताया। जी थोड़ा। डॉक्टर साहब इसमें एक शब्द आता है पाँच जन। पाँच जन से लेखक का क्या आशय है?
पांचजन्य श्री कृष्ण के शंख का नाम था।
जी।
आप जानते हैं कि महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र के मैदान में हुआ था और यह युद्ध 18 दिनों तक चला।
डॉक्टर साहब इस निबंध में पाँच जन शब्द का प्रयोग किस आशय में लिया गया है?
देखिए, डॉक्टर रामविलास शर्मा का ये मानना है कि साहित्य में व्यक्त जो विचार है वो साहित्य का पांचजन्य है, क्योंकि विचार की वजह से संघर्ष पैदा होता है और संघर्ष की वजह से मानव संबंधों में परिवर्तन होता है और उस परिवर्तन की वजह से समाज के ढांचे में परिवर्तन होता है, समाज का पुराना ढांचा टूटता है और उसमें से एक नया समाज निकलता है जो अपेक्षाकृत अधिक मानवीय और विकास की दृष्टि से अधिक उन्नत होता है।
जी। बहुत खूबसूरत। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
साथियों, अभी आपने रामविलास शर्मा और उनके आलोचनात्मक निबंध यथास्मै रोचते विश्वम् पर चर्चा सुनी और देखी। चर्चा के उपरांत आप लोगों के मन में जो प्रश्न और जिज्ञासाएं रही होंगी, वह निश्चित रूप से उनका समाधान हो गया होगा। फिर भी आप लोगों के मन में कोई प्रश्न, कोई जिज्ञासा हो तो आप अपने साथी मित्रों से चर्चा करें, अपने अध्यापकों से संवाद करें। साथियों, अब हमारा कार्यक्रम यहीं संपन्न होता है। अगले कार्यक्रम में हम अन्य लेखक और रचनाकार और उनकी रचना के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।